नमस्कार, मैं अजय कुमार। जब भी Narendra Modi के दौर का इतिहास लिखा जाएगा और दिल्ली शराब नीति घोटाले के आरोप में दिल्ली के चुने हुए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल का नाम आएगा, तो कोई भी ईमानदार इतिहासकार यही दर्ज करेगा कि अरविंद केजरीवाल के साथ भाजपा ने अपनी सबसे घटिया राजनीति की थी। अरविंद केजरीवाल का उदाहरण देते हुए इतिहासकार इस बात को जरूर दर्ज करेगा कि किस तरीके से Narendra Modi के दौर में जनता के जिन चुने हुए प्रतिनिधियों ने Narendra Modi के पीछे खड़ा होने का रास्ता नहीं चुना, वह भाजपा की राजनीतिक अत्याचार और तानाशाही का शिकार बने। अगर मामला केवल न्याय का होता तो अरविंद केजरीवाल जिस शराब नीति घोटाले के आरोप में अदालत और जेल के चक्कर काट रहे हैं, ठीक वैसी ही प्रकृति के भारत में हजारों मामले हैं जहां घोटाले के आरोप में भाजपा सहित भारत की किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के ज्यादातर विधायक और सांसद जेल और अदालतों के चक्कर काट रहे होते। अगर मामला केवल न्याय का होता तो अरविंद केजरीवाल पर किसी तरह का आरोप ही नहीं लगता। अगर मामला केवल न्याय का होता तो चुनावी चंदा घोटाले के आरोप में भाजपा की पूरी की पूरी मंत्रिमंडल जेल के भीतर बंद होती। मगर यहां पर मामला ना ना अदालत का है ना न्याय का है, यह सब तो महज दिखावा है। पिछले दो साल से इस मामले में हजारों पन्नों के दस्तावेज दाखिल हो चुके हैं, न जाने कितने गवाहों ने बयान दिए हैं, मगर उसके बावजूद भी अरविंद केजरीवाल के खिलाफ ED जैसी संस्था को एक भी ठोस सबूत नहीं मिल पाया है। अगस्त 2022 में दिल्ली शराब नीति घोटाले के तहत मामला दर्ज किया गया था। इसमें कई गिरफ्तारियां हुई हैं, मगर अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी जब दिल्ली शराब नीति घोटाले का मामला दर्ज हो गया उसके करीब डेढ़ साल बाद दर्ज हुआ, और वह भी कब? मार्च 2024 में, जब लोकसभा चुनाव से कुछ दिन पहले दर्ज हुआ। तो आप सोच ही सकते हैं कि क्यों दर्ज हुआ होगा। उसके बाद से लेकर के अब तक अरविंद केजरीवाल जेल में बंद हैं। बीच में कुछ दिनों के लिए सुप्रीम कोर्ट ने उनको राहत दी थी। तब से लेकर अब तक करीब 90 दिन बीतने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल को ED के लगाए गए आरोपों पर अंतरिम जमानत देने का फैसला सुना दिया है। मतलब इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने एक भी ऐसा सबूत उसको नहीं मिला जिससे वह सुप्रीम कोर्ट में यह साबित कर पाए कि अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी सही है, उनको जेल के भीतर रखना चाहिए। इसलिए सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल को अंतरिम जमानत देने का फैसला दिया है, क्योंकि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट की तरफ से ऐसा कुछ भी नहीं मिला जिससे अरविंद केजरीवाल को जेल के भीतर रखा जाए। इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने अरविंद केजरीवाल के साथ जिस तरह का सलूक किया है उससे तो यही साबित होता है कि इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट संविधान सम्मत तरीके से नहीं काम कर रही थी, बल्कि Narendra Modi के लिए काम कर रही थी। Modi की ED Modi की इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट बनकर काम कर रही थी। किसी भी जांच एजेंसी को यह हक नहीं है कि वह इतने कमजोर आरोप लगाए कि किसी आम इंसान को PMLA जैसे कठोर कानून में, मतलब money laundering के कठोर कानून में 90 दिन तक जेल के भीतर रहना पड़े। यहां पर तो अरविंद केजरीवाल को 90 दिनों तक जेल में रहना पड़ा है। अरविंद केजरीवाल आम इंसान हैं, मगर साथ ही साथ वह दिल्ली के चुने हुए जनप्रतिनिधि भी हैं।
एक जनप्रतिनिधि को बिना ठोस सबूत के आधार पर केवल आरोप लगा करके, कमजोर आरोप लगा करके 90 दिनों तक जेल में बंद करने का मतलब यह है कि दिल्ली की पूरी जनता की दुख दर्द की आवाज को सुनने के लिए चुने गए जनप्रतिनिधि को बंद कर देना। राजनीतिक लिहाज से देखा जाए तो Narendra Modi ने ED के जरिए केवल अरविंद केजरीवाल को प्रताड़ित ही नहीं किया है, बल्कि दिल्ली की जनता को प्रताड़ित किया है। इसीलिए यह भाजपा की घटिया राजनीति का नमूना कहे जाने लायक हमेशा उदाहरण मौजूद रहेगा। अरविंद केजरीवाल के मामले की सुनवाई justice संजीव खन्ना और दीपांकर दत्ता की बेंच कर रही थी। 17 मई 2024 को सुप्रीम कोर्ट ने अरविंद केजरीवाल की जमानत को लेकर के अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। अरविंद केजरीवाल के वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट के सामने अरविंद केजरीवाल की जमानत का प्रश्न तो रखा ही था, साथ ही साथ यह भी प्रश्न रखा था कि prevention of money laundering act की धारा 19 के तहत अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी की गई है, उस पर भी विचार किया जाए। money laundering कानून की धारा 19 से ED के अधिकारी को यह अधिकार मिल जाता है कि जो मटेरियल ED के अधिकारी को मिला है, अगर उससे लगता है, ED के अधिकारी को लगता है कि अमुक व्यक्ति दोषी है, तो वह उसे गिरफ्तार कर सकता है। मतलब इस धारा की भाषा सब्जेक्टिव किस्म की है। यह धारा ऑब्जेक्टिव तौर पर यह नहीं बताती कि बहुत ठोस मजबूत सबूत हो तभी आप गिरफ्तार कीजिए, केवल आपको लग जाए। यह धारा बात कहती है कि अगर ED के अधिकारी को लगता है अमुक व्यक्ति दोषी है तो वह उसे गिरफ्तार कर सकता है। भले ही ED गिरफ्तार करते समय यह ना बताए आरोपी को कि उसे किस मामले में गिरफ्तार किया जा रहा है, भले ही आरोप ना तय किया गया हो। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट में इस धारा की वैधानिकता, लीगैलिटी के खिलाफ भी चुनौती की गई थी। अरविंद केजरीवाल के वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट में कहा था कि अगर prevention of money laundering act की धारा 45 के तहत जमानत मिलना बहुत मुश्किल है, जमानत तब तक नहीं दिया जा सकता है जब तक जज को यह भरोसा ना हो जाए कि आरोपी दोषी नहीं है, तो prevention of money laundering act के तहत धारा 19 के तहत किसी को गिरफ्तार करना इतना आसान क्यों बना दिया गया है? वहां भी गिरफ्तारी के प्रावधान बहुत ज्यादा कठोर होने चाहिए। केवल पूछताछ करने के लिए किसी को महीनों और सालों साल गिरफ्तार नहीं रखा जा सकता है और केवल लगने पर, केवल सब्जेक्टिव आधार पर किसी को गिरफ्तार नहीं किया जा सकता है। इन सभी सवालों पर अपना पक्ष रखते हुए सुप्रीम कोर्ट के दो जजों की बेंच ने कहा कि prevention of money laundering act की धारा 19 की वैधानिकता पर की गई चुनौती के मामले में हम सुप्रीम कोर्ट की बड़ी बेंच में यह मामला भेज रहे हैं। मतलब धारा 19 पर आने वाले समय में सुप्रीम कोर्ट में दो जजों से अधिक की बेंच सुनवाई करेगी। जहां तक बात रहे कि क्या अरविंद केजरीवाल को अंतरिम जमानत दी जानी चाहिए, तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जीवन और स्वतंत्रता का अधिकार बहुत ही मूल्यवान अधिकार है, बहुत ही पवित्र अधिकार है। अरविंद केजरीवाल ने 90 दिनों तक कारावास की सजा काटी है, इसलिए हम निर्देश देते हैं कि अरविंद केजरीवाल को अंतरिम जमानत पर रिहा कर दिया जाए। सुप्रीम कोर्ट के सामने यह भी सवाल खड़ा था कि क्या अरविंद केजरीवाल को मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा देना चाहिए या नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने इस पर अपना पक्ष रखते हुए कहा कि हम जानते हैं कि अरविंद केजरीवाल एक निर्वाचित नेता हैं और दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, यह एक ऐसा पद है जो महत्वपूर्ण है और प्रभावशाली है। इस मामले पर हमें संदेह है कि क्या कोई अदालत किसी निर्वाचित नेता को, मुख्यमंत्री को या मंत्री को अपना पद छोड़ने के लिए या अपना काम ना करने का निर्देश दे सकती है या नहीं। इसलिए इस पर फैसला करने का अधिकार हम अरविंद केजरीवाल पर ही छोड़ देते हैं। इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने अपने इस फैसले में भाजपा के उन बयानों पर भी जवाब देने का काम किया है, जिसमें यह कहा जा रहा था कि अरविंद केजरीवाल को आरोपी होने के चलते अपने मुख्यमंत्री का पद छोड़ देना चाहिए। यहां समझने वाली बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने प्रिवेंशन ऑफ money laundering कानून के तहत ED के लगाए गए आरोपों पर अरविंद केजरीवाल को अंतरिम जमानत दी है। सुप्रीम कोर्ट के जमानत से पहले money laundering मामले के लिए बनी स्पेशल अदालत में जज न्याय बिंदु ने भी Trial court के समय में रेगुलर Bail की अर्जी देते समय में अरविंद केजरीवाल को 20 जून को जमानत दे दी थी, मगर इस फैसले को 25 जून को दिल्ली High court ने पलट दिया। अरविंद केजरीवाल की रिहाई को रोक दी गई। 25 जून को ही CBI ने अरविंद केजरीवाल पर दिल्ली शराब नीति घोटाले के आरोप में प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत मामला दर्ज कर दिया। तो CBI के मामले में अरविंद केजरीवाल अभी जेल में ही रहेंगे, उनकी रिहाई नहीं होगी। कानून के विद्वान कहते हैं कि प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत जब मामला दर्ज होता है तो जो अथॉरिटी करप्शन का मामला दर्ज करती है उसकी यह जिम्मेदारी बनती है कि वह साबित करे कि अमुक व्यक्ति भ्रष्टाचार का दोषी है। जबकि prevention of money laundering act के तहत जब मामला दर्ज होता है तो आरोपी की जिम्मेदारी बनती है कि वह साबित करता है कि वह बेकसूर है। अगर पिछले दो साल से ज्यादा के वक्त से छानबीन से दिल्ली शराब नीति घोटाले के मामले में अरविंद केजरीवाल पर भ्रष्टाचार का कोई सबूत, कोई मजबूत आरोप नहीं मिल पाया है, कोई मजबूत सबूत नहीं मिल पाया है, तो यह मुमकिन है कि CBI भी कुछ साबित नहीं कर पाएगी। CBI के जरिए अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी भी केवल प्रताड़ना का नमूना बनकर रह जाएगी। आम आदमी पार्टी के नेता सौरभ भारद्वाज यह कहते हैं कि जब दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट की स्पेशल बेंच ने अरविंद केजरीवाल को जमानत दे दी थी, तभी भाजपा की टीम को लग गया कि गई भैंस पानी में, मतलब अब अरविंद केजरीवाल को जमानत देने से कोई नहीं रोक सकता है। इसीलिए CBI के जरिए फिर से अलग कानून के तहत गिरफ्तारी करवाई गई। अरविंद केजरीवाल को प्रताड़ित करने के चक्कर में भारत की अदालतों की खस्ताहाली भी सबके सामने दिखाई दी है। यह दिखाई दिया है कि किस तरीके से नीचे से लेकर ऊपर तक सारी अदालत सत्ता के इर्द गिर्द नाचते हुए अपना फैसला सुनाती हैं। अगर अदालतों ने ईमानदार रवैया अपनाया होता तो अरविंद केजरीवाल को कब की रिहाई मिल चुकी होती, मगर इन सब के बीच रेगुलर Bail की अर्जी के तहत 20 जून को दिल्ली के राउज एवेन्यू district court में स्पेशल जज न्याय बिंदु ने अरविंद केजरीवाल को जमानत दे दी थी। इस पर बात करना बहुत जरूरी है। इसमें दो बातें साफ हो जाती हैं। पहला, जब जज ईमानदार होता है तो सब कुछ साफ-साफ दिखने लगता है। दूसरा यह कि आखिरकार अरविंद केजरीवाल पर लगाए गए आरोपों का हश्र क्या हुआ। जज justice न्याय बिंदु ने अपनी 26 पेज के फैसले में कहा कि दोनों पक्षों की तरफ से अपना पक्ष रखने के लिए हजारों दस्तावेज दाखिल किए गए हैं, मगर मामले की प्रासंगिकता के मुताबिक उन दस्तावेजों में कुछ भी नहीं है। वहां पर समय गुजारना समय की बर्बादी होगी। कानूनी मामलों के जानकार बताते हैं कि यह कहना बिल्कुल गलत होगा कि justice न्याय बिंदु इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट के पक्ष को justice न्याय बिंदु ने नहीं सुना। justice न्याय बिंदु ने ED के पक्ष को सुनते हुए अपने फैसले में 27 ग्राउंड बनाए हैं और उसके आधार पर ED के पक्ष को दर्ज किया है। बहुत गंभीरता से ED के सारे आधारों पर विचार करने के बाद justice न्याय बिंदु ने यह फैसला दिया कि ओरिजिनल एफआईआर में अरविंद केजरीवाल का नाम ही नहीं है। जिसने 9 बार गवाही दी है उसने भी अरविंद केजरीवाल का नाम नहीं दिया है। 100 करोड़ रुपए रिश्वत लेने का आरोप लगाया गया है, मगर अब भी यह साबित नहीं हो पाया है कि अरविंद केजरीवाल ने यह पैसा लिया है। ऐसा कोई तार नहीं मिल पाया है जिससे यह साबित हो पाए कि अरविंद केजरीवाल के पास यह पैसा गया है। अरविंद केजरीवाल पर रिश्वत लेने के आरोप में इन्फोर्समेंट डायरेक्टोरेट ने, ED ने यह भी तर्क रखा है कि उन्होंने यह काम किसी एजेंट के माध्यम से करवाया है और जिस एजेंट के सहारे ED ने अरविंद, अरविंद केजरीवाल को रिश्वत लेने का आरोपी बता रही है, उस एजेंट ने अरविंद केजरीवाल के इरादे पर काम किया है। यह बात भी साबित नहीं हो पा रही है। केवल किसी व्यक्ति को जानना, उससे मिलना जुलना यह साबित नहीं कर सकता है कि अमुक व्यक्ति ने अगर कोई गलत काम किया है तो उसका दोषी वह भी है जो उससे मिलता जुलता है या उसको जानता है। High court ने अरविंद केजरीवाल की जमानत के फैसले को खारिज करते हुए यह बात कही थी कि अरविंद केजरीवाल सबूत के साथ छेड़छाड़ कर सकते हैं, मगर इस पर कानूनी मामलों के जानकार बताते हैं कि पिछले 2 साल से शराब नीति घोटाले का मामला चल रहा है। जितनी भी छानबीन करनी थी उतनी छानबीन जांच एजेंसियां कर चुकी हैं। अरविंद केजरीवाल किससे मिलते हैं, एक मुख्यमंत्री होने के नाते उनके पीछे 24 घंटे मीडिया चलती रहती है। यह बात भी आसानी से जानी जा सकती है कि वह कहां जा रहे हैं, कहां से आ रहे हैं, कहां जाएंगे। तो ऐसा नामुमकिन है कि अरविंद केजरीवाल गवाहों को प्रभावित करने की कोशिश करें या सबूतों की छेड़छाड़ करने की कोशिश करें जो दिल्ली शराब नीति घोटाले से जुड़े हुए हैं। अरविंद केजरीवाल को जमानत देते हुए दिल्ली की Trial court की जज न्याय बिंदु ने यह बात कही थी कि अरविंद केजरीवाल के खिलाफ लगाए गए आरोपों के संबंध में जितने सबूत पेश किए जा रहे हैं वह सारे सबूत बहुत ज्यादा कमजोर हैं। अरविंद केजरीवाल को जेल में रखना उचित नहीं है। इसी संदर्भ में बेंजामिन फ्रैंकलिन को कोट करते हुए यह बात कही थी कि भले ही अदालत के फैसलों से 100 दोषी व्यक्ति को रिहाई मिल जाए, मगर अदालत का एक भी फैसला ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक भी निर्दोष व्यक्ति को सजा भुगतना पड़े। यह कहते हुए justice न्याय बिंदु ने अरविंद केजरीवाल को जमानत दे दी थी, मगर उसके बाद High court ने जमानत को खारिज कर दिया, कहा कि उन्होंने विवेक सम्मत फैसला नहीं दिया है। सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई नहीं हो पाई क्योंकि छुट्टियां चल रही थी और CBI में अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार कर लिया।
Arvind kejriwal को प्रिवेंशन ऑफ money laundering कानून के तहत गिरफ्तार किया गया है। यह कानून इतना ज्यादा घातक कानून है कि ED को इतनी शक्तियां मिली हैं कि वह चाहे तो हमको और आपको भी किसी मामले का आरोपी बता करके सालों साल तक गिरफ्तार करके रख सकती है। अरविंद केजरीवाल, सोरेन और भी कई तमाम विपक्षी नेता इस कानून के तहत गिरफ्तारी की मार झेल चुके हैं। Prevention of money laundering act के तहत ED को हद से ज्यादा शक्तियां मिली हुई हैं। अपराध की कमाई जहां जहां से होकर गुजरती है उन सबको आरोपी बना करके ईडी के अधिकारी गिरफ्तारी कर सकते हैं। मतलब भले ही आपने अपराध किया हो या ना किया हो, मगर ईडी को यह अधिकार मिला हुआ है कि वह money laundering कानून के तहत आपको यह कहकर गिरफ्तार करे कि आपके पास अमुक अपराध की कमाई मौजूद है, कुछ मटेरियल मिला है और उनको लगता है कि आपने अपराध किया होगा। अब मामला यह है कि अगर इस कानून के तहत शराब नीति घोटाले के मामले में अरविंद केजरीवाल को गिरफ्तार किया गया है तो इसका मजबूत सबूत स्थापित होना चाहिए। अगर शराब नीति घोटाले के आरोप में घूस लिया गया है तो उस घूस का पैसा अरविंद केजरीवाल तक पहुंचा हो, यह स्थापित होना चाहिए। पिछले दो साल से ईडी इस मामले की छानबीन कर रही है। इस मामले में आम आदमी पार्टी के बड़े-बड़े नेताओं को भी गिरफ्तार कर चुकी है, मगर अभी तक ईडी मनी ट्रेल की स्थापना, उस तार की स्थापना नहीं कर पाई है। मतलब ऐसा कोई तार नहीं बन पाया है जिससे यह पता चले कि इस मामले में घूस लिया गया है और इस घूस का पैसा अरविंद केजरीवाल सहित आम आदमी पार्टी के नेताओं के पास पहुंचा है। केवल और केवल prevention of money laundering act के कानून के तहत आरोपी बना करके आम आदमी पार्टी के नेताओं को जेल में भेजने की साजिश चल रही है। इस मामले पर अरविंद केजरीवाल ने कहा था कि पिछले दो साल से, यह शब्द हम सबने कई बार सुना होगा, दो साल से बीजेपी की सारी एजेंसी कई रेड मार चुकी है, कई लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है, लेकिन अब तक एक भी पैसे का हेरफेर नहीं मिला पाई है, नहीं खोज पाई है, कहीं से भी एक भी पैसा नहीं मिला है। अगर करप्शन हुआ है तो इतने करोड़ों रुपए गए कहां? इतना पैसा हवा में तो गायब नहीं हो गया। सच्चाई यह है कि किसी तरह का घोटाला तो हुआ ही नहीं है, अगर होता तो पैसा मिलता। ऐसे फर्जी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने जेल में रखा है। किसी खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कुछ साबित नहीं हो पा रहा है, खुलेआम गुंडागर्दी चल रही है। किसी को भी पकड़ करके जेल में डाल दीजिए।